नमस्ते और वेलकम टू माई चैनल प्रीक किरियेटिविटी आज मैं आपके साथ अपने मिनियेचर्स के शॉपिंग शेयर कर रही हूँ जब हम इन मिनियेचर्स को अपने प्लांट्स के बीच में रेंच करते हैं तो हमारे बाट बहुत सुन्दर लगने लगते हैं और यह हैं बर्ट्स जिसका प्राइस है ट्वेंटी वन रुपीज इच यह ऐसी मैंने टोटल सिक्स मंगवाई हैं और यह है बैंच यह सब रेजिन के बने वे हैं और इसकी कॉस्ट है 85 रुपीज उनली यह एक लीफ फ्रॉग है जिसकी कॉस्ट वन ट्वेंटी सेमें है क्योंकि यह मैंने दो पीसेज मंगवाई हैं और यह है बोट जिसकी कॉस्ट 75 रुपीज है यह बहुत अच्छी है यह फैंसिंग है पाम ट्री है पाम ट्री मैंने फाइब बंगवाई हैं जिसकी कॉस्ट मुझे वन नेटी नाइन रुपीज पढ़ी हैं और यह है हमारे छोटे से कॉलेज कपल क्यूट से जिसकी कॉस्ट मुझे 223 रुपीज पढ़ी है यह देखिया है ना कितने क्यूट से और यह है मेरी लेडी बर्ड्स यह मैंने टूटल सेबिन मंगवाई हैं जिसकी कॉस्ट मुझे को 18 रुपीज के करीब पड़ी थी यह जो वाइट पोशन आप इस पे देख रहे हैं यह स्टोन पे अराम से इसको हम चपका सकते हैं जिससे यह हमारी पानी से दोरदर भी नहीं बहेंगी और हमारे सामने भी दिखती रहेंगी हैं यह देखने में भी एकदम रियल सी हैं और यह हैं चेयर्ट्स मेरी यह मैंने फोर मंगवाई थी और यह हैं दो पगोड़ा हाउस जिसकी कास्ट मुझको 66 रुपीज की पड़ी थी यहनी 33 रुपीज ही चुआ बहुती क्यूट से हैं यह भी जहां मैं बुद्दा जी को बठाओंगी तो उसके साथ यह रख दूँगी और यह डख है इसकी कास्ट मुझको 33 रुपीज पड़ी थी और यह जो शीप है यह टोटल मैंने फोर मंगवाए हैं जिसकी कास्ट मुझको 98 रुपीज पड़ी है और यह मैं जहां जंगल क्रियेट करूँगी उसमें अरेंज करूँगी तो यह मेरे बहुत सुन्दर लग लेंगे यह जो ब्रिज है इसकी कास्ट मुझको 92 रुपीज पड़ी है और यह है दो आउल जिसकी कास्ट मुझे 124 रुपीज अली पड़ी है और यह है इक आउल ट्री जिसकी कास्ट है 106 रुपीज अली यह दोनों ही चीजे एक तब सॉलिड हैं कुछ भी नहीं होगा इनको मुझे बहुत पसंद आया अनका सामान और यह है चोटी सी क्यूट सी विक ब्रिला जिसकी कास्ट है 183 रुपीज ऐसी मैंने तीन मंगमाई है तो टोटल तीनों की कास्ट है 183 रुपीज पाइंट सम्थिंग प्लांट के बीच में कहीं भी अरेंज करेंगे तो बहुत खुब्सूरत लगेगा इससे आपका प्लांट और यह एक और मेरी हटर ना कितनी क्यूट सी एक्दम सॉलेड यह देखिए ना क्यूट सी सब और इस हट का प्राइज है 63 रुपीज ओनली चोटी चोटी सी और हट है ना कितनी क्यूट सी यह देखिए एक्दम सॉलेड से हैं और यह है पाम ट्री जो टोटल फाइव हैं और जिनकी कॉस्ट मुझको 188 रुपीज पड़ी है और यह है बेबी बुद्धा जिसकी कॉस्ट है 45 रुपीज ओनली और यह वही कॉलिज कॉपल है जिसकी कॉस्ट सिंगल की कॉस्ट हमको 115 रुपीज पड़ी है और यह मेरी सारे शॉपिंग इसको मैं एक बार और कैमरे के सामने दिखा देती हूं और यह हमारा अंब्रेला यह भी बड़ा प्यारा सा है और फैंसिंग जिसकी कॉस्ट मुझे 300 पड़ी है यह मैंने दो मंगवाई हैं और यह हमारे चोटे से क्यूट से लौक पर बैठे वे मंकी राजा और इसका प्राइज है 122 रुपीज और इस तरीके से यह मिनियेचर्स को हम जब प्लांट्स में रेंच करेंगे तो हमारे पॉट और भी खूबसरत हो जाएंगे चलिए एक निगा डालते हैं आज की शॉपिंग पर यह देखिए और यह देखिए मैंने अपने मंकी को रॉक पर इस तरीके से अरेंच किया है कि वो रियल सा लग रहा है गार्डन में बैठे बच्चे बहुत प्यारे लग रहे हैं यह देखिए लग रहा है ना कितना प्यारा यह मेरा जैन गार्डन अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए मिलती हूँ फिर किसी नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए टेक केर बाबाए अगर आपको आज की वीडियो मेरी अच्छा लगे हो तो प्लीज बाबाए नहीं किया है।